Green Soil में जो आज का टॉपिक है वो एक बीमारी पर है। जो बीमारी है ना, ऐसी है कि मतलब पेड़ों का बचना नामुमकिन होता है। मेरा बहुत नुकसान किया उस बीमारी ने अभी। अभी हाल फ़िलहाल जैसे ही फरवरी शुरू होती है, अप्रैल शुरू होती है तो आप क्या करते हैं, फर्टिलाइज़र देते हैं अपने पेड़ों में। पर जैसे जैसे फर्टिलाइज़र देते हैं तो उस फर्टिलाइज़र के थ्रू शायद कुछ बैक्टीरिया अच्छे भी आते हैं और कुछ बुरे भी आते हैं। तो इस बार शायद मेरे में थोड़े बुरे भी आए हैं और इसका असर आपको देखने को दिखाता हूँ। ये देखिए, जैसे मेरा एक बहुत बड़ा पेड़ था अमरूद का, आपने मेरी लास्ट वीडियो में देखा होगा, और उसमें बहुत अच्छे फ्रूट आ रहे थे, मतलब इतने बड़े बड़े फ्रूट आते थे अमरूद के और बहुत टेस्टी। ऐसे ही मेरा ये दूसरा अमरूद का पेड़ था, इसमें लाल रंग के अमरूद आते थे, और ये मेरा एक मुखी रुद्राक्ष था। अब इन तीनों पेड़ की बात की जाए ना, कम से कम ये साढ़े तीन तीन फीट के पेड़ हो रहे थे, काफ़ी अच्छे घने बहुत ही सुंदर पेड़ होते तीनों के तीनों। पर इनमें जो बीमारी लगी ना, तब ये तीनों के तीनों बचने ही मुश्किल, मतलब जब तक बीमारी भी ऐसी लगी है जिसका इलाज ही मुझे नहीं मिल पाया बिल्कुल भी। अभी देखिए कुछ है ना सिम्टम नज़र आ रहे हैं उस बीमारी के, अभी भी ये ऊपर तक आ गई है। ये होती है नीमाटोड। ये देखिए, ये जो आपको बीमारी नज़र आ रही है ना गांठे गांठे सी, ये होती है नीमाटोड। मैंने वैसे इनको बचाने की कोशिश की है, पर ये बिल्कुल ख़त्म हो चुका और ये भी मुझे लगता है ख़त्म हो चुका है। इसके कुछ चांस लग रहे हैं, लकड़ी जैसा होता जा रहा है अभी। ये देखिए हरा है, पर ये देखिए हरा तो है, पर मुझे लगता नहीं बचेगा क्योंकि नीचे की तरफ देखिए काला हो चुका है। नहीं, यहाँ भी थोड़ा सा हरा है अभी। चलिए, तो नेमाटोड होता क्या है, ये कैसी बीमारी होती है जिसमें जैसे हम फर्टिलाइज़र देते हैं या कुछ भी करते हैं तो बैक्टीरिया में, मिट्टी में एक बैक्टीरिया होता है जो गर्मी आने पे, यानी कि थोड़ा मौसम गर्म होने पे अपने अंडे देना शुरू करता है। तो वो अंडे क्या करता है कि ऐसे प्लांट को चुनता है जिनकी जड़ें मीठी हों। ऐसा नहीं कि ये जो बीमारी होती है सभी प्लांट में लगेगी, हो सकता है अगर लग भी जाए तो वो प्लांट अपना आप ट्रीटमेंट कर लेगा अपना। पर कुछ प्लांट में ऐसा होता है जो अपना ट्रीटमेंट नहीं कर पाते। जैसे अमरूद हो गया, अमरूद की जड़ें काफ़ी मीठी थी मेरे पास, हो सकता है जो एक, एक मुख्य रुद्राक्ष हो उसकी जड़ें भी मीठी निकली हो उसके लिए। तो इन्होंने क्या करा, इनकी जड़ों में जाकर अंडे दे दिए। अब जहाँ ये अंडे देते हैं ना, तो उस हिस्से में एक छोटी सी गांठ बन जाएगी और जो प्लांट के लिए न्यूट्रिशन होगा वो आगे तक नहीं बढ़ पाएगा। यानी कि एक तरीके से बैरियर लग गया है कि प्लांट की जो रूट है वो न्यूट्रिशन तो ले रही है, पर वो न्यूट्रिशन आपको पेड़ तक नहीं मिल पा रहा। अब होता क्या है कि पेड़ की ग्रोथ एकदम से रुक जाएगी, ऐसा लगेगा कोई दिक्कत नहीं है, हो सकता है आपको न्यूट्रिशन की कभी आप और फर्टिलाइजर डाल दोगे, ऊपर से फिर आप टहनी वगैरह छीलोगे तो, तो भी कोई दिक्कत नज़र नहीं आती, लगता है कि यार सब कुछ तो ठीक है, कोई बीमारी नहीं। कोई एक्सपीरियंस आदमी होगा तो शायद पहचान जाए, पर मैंने देखी इसके कुछ पहचान समझी है। देखिए जैसे आप ये ऊपर की तरफ देख रहे हैं, इस तरीके से पेड़ में है ना ऊपर की तरफ सूखता चला जाता है। मतलब एक तो होता है ड्राई बैक, ड्राई बैक में क्या है कि एक ही टहनी सूखेगी, पर ये ना पूरा पेड़ सफ़ेद होता चला जाता है अपना, जैसे ऊपर की तरफ ये सफ़ेद सफ़ेद आ रहा है ना, इस तरीके से। बाकी ये जो आप थोड़ी सी जड़ें खो देंगे तो जड़ों में अगर आपको जगह जगह गांठ नज़र आएगी तो इसको वो भी नीमाटोड का ही मतलब है असर। कभी कभी ये छोटे पेड़ों में भी देखने को मिलता है, क्योंकि जब ये मैं कभी कभी दो तीन पेड़ लेके आया हूँ, वो मर गए। मुझे लगता था ऐसी है, पर जब उनको खोद के फेंकता था ना, उनकी जड़ें मोटी निकलती, तब मेरे को इतनी नॉलेज नहीं थी कि वो नीमाटोड हो सकता है। तो फेंक दिया, उसकी मिट्टी हम यूज़ कर लेते हैं, बल्कि मैं अब ये सलाह दूँगा, अगर किसी भी प्लांट में नीमाटोड है तो सबसे पहले उसकी मिट्टी को धूप लगाओ, अगर छोटे पेड़ में है तो उसकी मिट्टी फेंक ही दो, उस मिट्टी को यूज़ मत करो, क्योंकि ये बैक्टीरिया कभी मरेगा तो नहीं। तो पर <clears throat> क्या कर सकते हैं अब? अब देखिए मेरा कितना नुकसान हुआ है, एक, दो, तीन, ये बात पैसे की है ही नहीं, क्योंकि यहाँ अमरूद का पेड़ सत्तर अस्सी रुपये का मिल जाता है और ये एक मुखी रुद्राक्ष डेढ़ सौ रुपये का। तो पर कितने हेल्दी प्लांट थे, ये प्लांट मेरे पास तीन साल से था और बहुत मैच्योर हो रहा था मतलब जितना बड़ा ये लोकाट का पेड़ हो रहा है ना मेरा भी, इससे भी बड़ा हो रहा था पेड़। तो अभी देखिए मैं नया पेड़ खरीद के लाया हूँ अमरूद का हीरा, और अभी भी कोई ज़्यादा एक अभी इसको तो एक महीना भी नहीं हुआ अभी आए हुए, तो इसमें ग्रोथ दिखाई दे रही है। तो अब बात की जाए नीमाटोड के बारे में, तो बात हुई है कि भाई ये होता कैसे है, किस बैक्टीरिया से होता है। इस बैक्टीरिया का नाम नहीं मुझे पता, पर हाँ होता बैक्टीरिया के थ्रू ये है। अब जब ये हो जाता है ना तो न्यूट्रिशन रुक गया। अब इसका इलाज क्या है? तो इसका इलाज क्या है कि कुछ भी नहीं है। मैं जब नर्सरी पे गया, मतलब फर्टिलाइज़र की वाली दुकान होती है जहाँ मेडिसिन मिलती है प्लांट के रिगार्डिंग, में गया कि भाई ऐसी ऐसी बात है कि मेरे नीमाटोड गए, तो उन्होंने साफ मना कर दिया कोई मेडिसिन नहीं है। फिर मैंने नेट पे सर्च करा तो वेक्टस करके या वेक्टर करके एक मेडिसिन नज़र आई, पर वो महंगी इतनी, दो हज़ार रुपये की एक शीशी थी इतनी बड़ी। अब सोचो मेरा सत्तर रुपये का पेड़ है, ठीक है, पाँच सौ रुपये का गमला है, इसके लिए मैं दो हज़ार की शीशी लेके आऊँ, और तब भी कोई चांस नहीं कि पेड़ बचेगा, क्योंकि दवाई आप डालेंगे तो जैसे मरीज है कोई, आप दवाई देते ज़रूरी नहीं कि वो बची जाए। तो यानी कि मैं पैसे भी इतने इन्वेस्ट करूँ, तो फिर मुझे दूसरा सोल्यूशन ये लगा कि इससे अच्छा मैं दूसरा पेड़ ले आता हूँ। और इसका देसी इलाज जो मैंने ढूंढा है नेट पे और लोगों से, मेरी नर्सरी वालों से बात हुई है, वो ये हुई है कि अमरूद वगैरह के पेड़ पे जैसे फरवरी मार्च का टाइम आता है, उस टाइम पे गेंदे के पेड़ लगा देने चाहिए, क्योंकि जो गेंदा होता है इसकी जड़ों में ऐसे मेडिसिन होती है जिससे बैक्टीरिया मर जाता है। तो मैंने देखिए क्या करा, इस बार अमरूद का पेड़ ये लगा दिया मैंने और दो गेंदे के पेड़ इसमें लगा दिए, क्योंकि मेरा जो ये पॉट है काफ़ी बड़ा है तो इसमें अभी भी काफ़ी स्पेस है, देखिए कि दोनों के बीच में कितना गैप है। और ये फूल के फूल दे रहा है, पॉलिनेट पॉलिनेशन का पॉलिनेशन करेगा और मेरे पेड़ के जो रूट है ना उसको बचाएगा, क्योंकि इसकी जो पत्तियाँ भी सड़कें निकलेंगी ना वो भी मेडिसिन का ही काम करेंगी। जो <clears throat> नीमाटोड का जो बैक्टीरिया होता है उसे गेंदा बिल्कुल पसंद नहीं होता है। तो मैंने तो फिर क्या करा, ये देसी इलाज ही करा है, क्योंकि सोचिए दस दस रुपये के गेंदे के पेड़ हो गए, सत्तर रुपये का मेरा अमरूद का पेड़ हो गया, इसी में मेरा इलाज हो जाएगा। और आगे से मैं अगर ध्यान रखूँगा कभी भी जैसे फरवरी गर्मी आएगी ना, तो सबसे पहले मैं मीठे पेड़, जैसे मुझे पहचान हुई एक तो अमरूद की, एक अंजीर की और एक अपने रुद्राक्ष की, तो इनमें मैं क्या करूँगा, हमेशा गेंदे के पेड़ टाइम से लगा दिया करूँगा। अगर आपके साथ भी ये बीमारी हुई हो या आपके साथ ये फेस हुआ।